निजी अस्पताल में जो दो बच्चों का इलाज चल रहा है, वहाँ गया। एक को तो वहीं पर मौत हो गई, निर्मम हत्या की गई। हम इस घटना की सारी जवाबदेही नीतीश कुमार को और तेजस्वी जी को देता हूँ। हमारे अड़तीस जनपद है, जिले हैं, इन अड़तीसों जिले के अंदर कहीं ना कहीं किसी रूप से घटना घट रही, यानी यहाँ का मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री योजनाबद्ध तरीके से जातीय जहर का उन्माद फैला रहे हैं और वहाँ घटना घटती है।
आप
अगर थाना अध्यक्ष जो निलम, जिनका निलंबन बड़े पदाधिकारी ने पुलिस प्रशासन के लोगों ने किया है, यानी वो दोषी है कि थाना अध्यक्ष के मोबाइल को देखा जाए किस घटना के पूर्व या घटना के बाद किन माननीय लोगों का, किन समाज के ऐसे लोग जो जहर घोलने वाले हैं, फोन किया है। नीतीश कुमार जी के, तेजस्वी जी के प्रशासन के लोग क्या कर रहा है। अगर दूध का दूध पानी का पानी नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से हमारा नेतृत्व कुछ ना कुछ निर्णय लेगा। जो जातीय उन्माद फैला रहे हैं नीतीश जी और तेजस्वी जी, हम आपके इस इस कारनामे को जनता तक लेकर जाएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। Chapra में जो घटना घटी है आप देख ही रहे हैं किस तरह से वहां पर माहौल बना हुआ है। हालांकि यह जातीय माहौल जो बन गया है ये नहीं होना चाहिए और इसके लिए लगातार हम लोगों से बयान ले रहे हैं, उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर मामला कहां पर फंसा कि धारा 144 वहां पे लगाना पड़ा। आज हमारे साथ बीजेपी के एक विधायक है, तरैया के विधायक हैं जनक सिंह जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और ये सचेतक भी, मुख्य सचेतक भी हैं। हम इन्हीं से बात कर लेते हैं कि सर, बगल अगल बगल में ही आपका भी एरिया है और वो जो Chapra का जो माझी जो गांव है, वो जो एरिया है वो भी वहीं पर है। क्या लग रहा है आखिर यह माहौल क्यों, कैसे बन गया?
देखिए, सारण जिला के माझी विधान सभा के बगल में एकमा विधानसभा है
हम्म,
और जहाँ घटना घटी है
हम्म,
वो एकमा में आता है, लेकिन थाना एक ही है, माझी थाना।
हम्म, हम्म,
और 2 फरवरी 2023 की घटना है।
हम्म,
यह घटना बड़ा ही दर्दनाक में घटना है।
हम्म,
बिहार सहित पूरे मुल्क के लोग इस घटना से दुखी है।
हम्म,
मैं राज्य से बाहर था और सीधे एयरपोर्ट पर आया, वहाँ से निजी अस्पताल में जो दो बच्चों का इलाज चल रहा है वहाँ गया। एक को तो वहीं पर मौत हो गई, निर्मम हत्या की गई। हम इस घटना की सारी जवाबदेही नीतीश कुमार को और तेजस्वी जी को देता हूँ।
ठीक है सर, आप घटना का जवाबदेही नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव जी को देते हैं, लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं जो अभी बस Chapra की घटना चल रही है, धारा 144 लगी हुई है, ये सब लोग जान रहे हैं।
देखिए देखिए
जातीय, एक मिनट सर, जातीय ये उन्माद हो गया है, ये लोग जान रहे हैं। मुझे ये जानना है कि आप हॉस्पिटल में भी गए और उन बच्चों से भी मिले भी आप, काफ़ी कम एज के 30 साल या करीबन कहते हैं, उन्होंने बताया होगा कि आखिर मारा क्यों गया, पीटा क्यों गया, इस तरह से क्यों बेरहमी से उनको किया गया?
देखिए, जहाँ मानवता की बात आती है ना, वहाँ जात नहीं आती।
हम्म, हम्म,
और इस राज्य के अंदर पंद्रह वर्ष से जंगल राज चले लालू जी के देखरेख में, उसका वो मुखिया थे। तो उस वक्त भी देखेंगे आप कि जातीय आधार पर राजनीति की। आज, आज बिहार के अंदर भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए के तरफ लोगों का रुझान बढ़ गया और आने वाले लोकसभा में जो 40 सीट है, 40 से 40 बीजेपी के पक्ष में आ रहा है। और उसके बाद 2025 में जो विधानसभा के चुनाव होंगे, जो 243 विधानसभा है, उसमें दो तिहाई से अधिक जीतकर एनडीए आ रहा है। अब इन विषयों को लेकर कि भाई कैसे बीजेपी यानी एनडीए को रोके हम, और इसी बात के लेकर केवल सारण जिला के अंदर इस प्रकार की घटनाएं नहीं घट रहा है।
हम्म,
हमारे अड़तीस जनपद है, जिले हैं, इन अड़तीसों जिले के अंदर कहीं ना कहीं किसी रूप से घटना घट रही, यानी यहाँ का मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री योजनाबद्ध तरीके से जातीय जहर का उन्माद फैला रहे हैं।
सर, आप मुख्य सचेतक के रूप में भी हैं, वहाँ के भी विधायक को आप कह रहे कहे ही होंगे कि हाँ क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। प्रशासन भी आखिर कुछ न कुछ
कह तो रहे हैं कि ये जो ये जो है वहाँ के जो विधायक हैं, एकमा के विधायक जो हैं, वे राजद के माननीय सदस्य हैं और मांझी के जो विधायक हैं उसी सरकार के सहयोगी हैं। दोनों लोग सत्ता पक्ष के लोग हैं और वहां घटना घटती है। अगर थाना अध्यक्ष जो निलम जिनका निलंबन बड़े पदाधिकारी ने पुलिस प्रशासन के लोगों ने किया है, यानी वो दोषी है। इसलिए हमने कल एसपी से कहा कि दोषी छूटे नहीं, निर्दोष फंसे नहीं, इस फॉर्मूले पर आप आगे बढ़ें।
हम्म।
और कोई भी व्यक्ति हो, गलत गलत है, सही सही है। और हमने ये भी कहा है कि थाना अध्यक्ष के मोबाइल को देखा जाए, किस घटना के पूर्व या घटना के बाद किन माननीय लोगों का, किन समाज के ऐसे लोग जो जहर घोलने वाले हैं, फोन किया है। हमने आज कहा, इसलिए पुलिस ठीक है, अपना काम कर रही है, हम भी धैर्य बनाए हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व बिहार के अंदर धैर्य बनाया हुआ है कि नीतीश कुमार जी के, तेजस्वी जी के प्रशासन के लोग क्या कर रहा है। अगर दूध का दूध पानी का पानी नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से हमारा नेतृत्व कुछ ना कुछ निर्णय लेगा। लेकिन हम समाज को जोड़ने वाले लोग हैं, हम समाज को तोड़ने वाले लोग नहीं हैं। इसलिए जो जातीय उन्माद फैला रहे हैं नीतीश जी और तेजस्वी जी, हम आपके इस, इस कारनामे को जनता तक लेकर जाएंगे और जनता तो जाग चुकी है।
सर, आ, क्या लग रहा है
और इसी जातीय लहर, इसी जातीय उन्माद के चलते समाज आपस में लड़ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का मूल मंत्र है भारत माता की जय, यानी भारत माता के सभी सपूत हमारे हैं। इसलिए हम लोग जात पात करने वाले लोग नहीं हैं। इसलिए जो नीतीश कुमार जी और तेजस्वी जी जातीय उन्माद फैला रहे हैं, जनता उनको सबक दे, देगी और इस प्रकार देगी कि कहीं ये दिखाई नहीं देंगे।
राजपूत और यादव की वहां पे लड़ाई कही जा रही है, करनी सेना भी वहां पे उतारा गया है।
देखिए, मैं एक बात कहूं, आप लोगों से क्रमबद्ध प्रार्थना करता हूं कि आप देश के चौथे स्तंभ हैं, आप जातीयवाद न करें, आपका भी धर्म होता है।
हम लोग भी नहीं करना चाहते हैं, हम लोग नहीं करना चाहते हैं, लेकिन बिहार में जो माहौल बना हुआ है कि जात को नाम को लेकर वो लोग बस वोट ये करते हैं और जनता मारी जाती है झूठ मूठ कर।
नहीं, कौन क्या है नहीं है, मैंने मैंने नहीं नहीं कौन कौन सेना नहीं नहीं कौन सेना कौन सेना है नहीं, हम नहीं जानते। हम इतना ही जानते हैं कि जो गलत हो उसको सजा मिले, जो दोषी हो उसको सजा हो, जो निर्दोष हो उसको किसी प्रकार से कहीं पर फंसाया ना जाए। लेकिन हम देख रहे हैं अभी हमारे आ, हमारे ही क्षेत्र में शराब कांड जो हुआ, पूरी प्रशासन वहां मिलकर उसका रुख बदल दिया। हमने यही नो कहा, हमने यही नो कहा कि वो पीड़ित परिवार को मुआवजा मिलनी चाहिए।
क्योंकि आपने गोपालगंज में दिया है इस प्रकार के कांड में, आप देने के लिए तैयार नहीं है और लिपापोती कर रहे हैं, कर दिए भी, लेकिन 2024 और 2025 में जनता,
सर आप मुआवजा, एक चीज, एक चीज सर, आप जब पीछे गए ही हैं वहाँ पर शराब कांड का, तो मैं एक और सवाल आपसे करती हूँ। आप मुआवजा की मांग कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपने क्या कभी
हम तो शराब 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 की जो घटना हो उसमें हमने कहा कि चार चार लाख रुपया आप गोपालगंज में दिए, तो आप उस तरह से ऐसे लोग मरने वाला तो जो घटना घटी, लेकिन उसके पीछे तो परिवार है ना, वो परिवार के लोग क्या बिगाड़ा है, लेकिन पिया कहाँ से, कहाँ से आया वो?
हम्म ठीक है, ठीक है,
राज आप, राज का मुखिया आप हैं, और जहर आज इस राज्य में आप शराब आ रहा है, जहरीला शराब आ रहा है, तो दोषी आप न हुए, तो उसको मुआवजा मिलनी चाहिए ना, ताकि वो परिवार डूबे नहीं, वो कम से कम खड़ा तो हो जाए वो तिनके का सहारा।
आप लोगों को नहीं लगता है सर मुआवजा के साथ साथ, ठीक है आपने मुआवजा की मांग की, लेकिन उसके साथ साथ जागरूक भी जनता को करने की जिम्मेवारी आप लोगों को भी है।
देखिए देखिए देखिए, अरे हम नहीं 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 नहीं, हम हम नहीं चाहते, हम शराबबंदी के पक्षधर हैं, हम पक्षधर, लेकिन नहीं नहीं ये तो नहीं नहीं, हाँ ये आप बहुत बढ़िया बात की, ये जनता को, जनता जो है ना उसके बीच आपने शराबबंदी लागू कर दिया तो प्रशासन आपके हाथ में है, कैसे आ रहा है बहुत बार।
क्या मतलब इंतजार करते हैं कि कोई पी के मरे और फिर उसे चार लाख पाँच लाख रुपया? तो आप जनता को जागरूक कीजिएगा ना कि मत पियो, पियोगे तो। चलिए ठीक है सर, अब हम लोग मुद्दा से भटक रहे हैं, ठीक है, हाँ
लेकिन वो जो Chapra की जो घटना हो, मुबारकपुर की जो घटना है, इससे पूरा राज्य नहीं पूरा मुल्क और मुल्क के बाहर जो भी लोग हैं जिसके अंदर थोड़ा सा मानवीय विचारधारा होगी, तो सभी जो है कि बिहार को कलंकित कर रहे हैं नीतीश कुमार जी या तेजस्वी जी, और इस प्रकार के जो कर रहे हैं आपस में जातीय जहर जो घोल रहे हैं, या भारतीय जनता पार्टी हमारा एनडीए ऐसे ना जो उनके अंदर गलत विचार हैं हम होने नहीं देंगे, और जनता उनको 2024 और 2025 के चुनाव में उनको सबक सिखाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने सुना, हमारे साथ बीजेपी के विधायक जुड़े हुए थे। हालांकि मैं आपको एक बात स्पष्ट करना चाहती हूँ, चाहे बीजेपी हो या जदयू हो या आरजेडी हो, किसी भी दल के नेता से आप बात कीजिए कोई भी मुद्दा पे, तो सीधे वो यहीं पे आते हैं कि 2024 और 25 में हम उन्हें बता देंगे, हम उन्हें बता देंगे। लेकिन जनता कहाँ गया? जनता एक चीज़ हमेशा समझती ही नहीं है, वोट को जो जातिवाद का नाम देकर यहाँ पर गोलबंद किया जाता है वो उससे बाहर निकले और जो इस तरह से उन्माद फैलाया जा रहा है या हो रहा है वो बिल्कुल उसके संपर्क में ना आए। चलिए, आपने सुना ही बीजेपी के विधायक हमारे साथ जुड़े हुए थे और इन्होंने यहाँ तक कह दिया कि जो थानाध्यक्ष है वहाँ का, सबसे पहले उसकी जो कॉल डिटेल है उसका डिटेल ज़रूर जानना चाहिए, क्योंकि उसी में पता चलेगा कि कौन-कौन लोग इसको आगे बढ़ाने में वो सहयोगी थे। चलिए अभी के लिए आप बने रहे Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।